आजाद मैदान में निकाले गए महामोर्चा की झांकियां देखिए क्या कहा कोलसे पाटिल ने। मैं rafique kamdar, Hindustani Reporter में आपका स्वागत है। तय घोषणा के अनुसार और योजना के मुताबिक 15 फरवरी को मुंबई के आजाद मैदान में फिर एक बार सीएए, एनपीआर, एनआरसी के खिलाफ एक महामोर्चा का आयोजन किया गया। इस महामोर्चा में हजारों की तादाद में लोग पहुंचे और लगभग आजाद मैदान पूरा पट गया था। अच्छी खासी भीड़ थी और कई सामाजिक संस्थाओं के कार्यकर्ताओं ने, नेताओं ने, कई एनजीओज के बड़ी-बड़ी सामाजिक हस्तियों ने इस मोर्चे को संबोधित किया। कैसा था पूरा आजाद मैदान का नज़ारा वो हम आपको बता रहे हैं। साथ ही इस मोर्चे को संबोधित करने वाले मुख्य रूप से मुंबई उच्च न्यायालय के रिटायर्ड जस्टिस बीजी कोलसे पाटिल ने क्या कहा वो भी हम आपको बता रहे हैं।
मेरे तमाम बहनों और भाइयों, मेरे बहनों को, बेटियों को, पोतियों को देखता हूं, क्योंकि आज तक ये मेरा सपना था कि यदि देश को बदलना है तो मेरे बहनें, बेटियां, पोतियां और युवा गधों को ये समझ में नहीं आया कि जब जनता उठती है तो बड़ी-बड़ी ताकतें उनके सामने मच्छर हो जाती है, मच्छर। उनके कभी समझ में नहीं आया, क्योंकि उनकी राजनीति ऐसी रही आज तक कि सिर्फ धोखा। गुजरात में 10 साल धोखा दिया, देश के पैमाने पर 5.5 साल धोखा दे रहे हैं। इसलिए मैं आप सबको एक बड़ा सबक सिखाता हूं कि दुनिया में जनशक्ति जैसी ताकतवर ताकत दूसरी कोई नहीं। जब जनशक्ति खड़ी होती है तो शासन कितना भी क्रूर हो, नेता कितना भी झूठ हो, नेता कितना भी खुटी हो, खूनी हो, नेता कितना भी तड़ीपार हो, उसको सबक सिखाने की ताकत सिर्फ जनशक्ति में होती है। जो एक तड़ीपार था वो हमको कहता है कि तुम भारत के नागरिक हो, उसका सबूत दो। अरे हरामजादे, तू केवल यहाँ की ब्राह्मणवादी और पूंजीवादी ताकतों के ताकत पर यहाँ होम मिनिस्टर बना है। तू क्या हमने वोट दिया इसलिए बना है क्या? तू ईवीएम की सरकार है, तू साला रोबो है, रोबो।
जिस रोबो को संवेदना नहीं होती है, मैं आपको सिर्फ पांच बातें बताता हूं, मुझे जाना है और मुझे समय की भी पाबंदी है। वो लोग एक अप्रैल के बाद हमारे घर आएंगे। अभी कहा सामने किसी ने उनके हाथ में नमक देने का कहा, शुगर दे शुगर देने को कहा, जो भी चाहे आप दो, पानी का गिलास दो और उनको कहो कि हम आपके साथ बात नहीं करेंगे। यदि हम बात करेंगे, समझ लीजिए, तो वो हमारे घर के सब नाम लेके जाएंगे, बेटी का नाम, बेटे का नाम पूछेंगे, तुम्हारे बाप की जन्म तारीख, उसके बाप की जन्म तारीख। मोदी के बोलना पहले तेरे डिग्री सर्टिफिकेट दिखा, फिर हमारे बाप की जन्म तारीख पूछ। तो हम किसी ही सवाल का उत्तर नहीं देंगे, हम बोलेंगे आप जाइए। हम उसको घर में किसी का किसी की ये करने को नहीं देंगे, गिनती करने को नहीं देंगे। उसके बाद हमें नोटिस आएंगी, नोटिस आएंगी कि तुम्हारे घर में हम ये, उनके पास लिस्ट है, उनके पास सब है, आधार कार्ड है, उन्होंने हमारे सबके जिसको बोलते हैं कुंडली उनके पास है, वो सब आप, आप हमारे घर आने का ड्रामा कर रहे हैं, पाखंड है वो, पाखंड है। तो उसके बाद वो कहेंगे इसके इसके नाम डाउटफुल है, उसके बारे में आपको क्या कहना है। ऐसे एक एक स्टेप वो हमको तकलीफ देने की, हमको टेंशन देने की एक कोशिश करेंगे। मैं कहता हूं कि उनके जब हम सब अच्छी मुट्ठी पकड़ के खड़े रहते हैं तो उनके बाप की ताकत नहीं है को हमें कुछ पूछेंगे। लेकिन हमारे कई भाई आज ही कागज निकालने की तैयारी में लगे हैं। हमारा देश, हमारे अधिकारी इतने भ्रष्ट है, इतने भ्रष्ट है, इतने नीच है कि साले उनको मां की भी परवाह नहीं है। पैसे लिए बिना कुछ नहीं करेंगे। हमारा भाई भी हमारा कांस्टेबल है, पुलिस है, तो वो भी अपने भाई को छुड़वाने के लिए पैसे लेता है। तो ये अधिकारी पैसे लेने की कोशिश करेंगे, किसी को हम एक रुपया भी नहीं देंगे। ये कब होगा? जब आपकी जनशक्ति खड़ी होगी, जब हम लाखों के तादाद में रास्ते पर आएंगे। तो इसीलिए मैं अपने पुलिस भाई को बोलता हूं, जो हमको परमिशन नकारते हैं, अरे अधिकारी संघी हो गए, लेकिन आप लोग तो हमारे खून के भाई हैं, देहात के लोग हैं। मेरे बाप की जन्म तारीख मेरे पास नहीं है, या कोई कमिश्नर होगा आरएसएस का छोड़ के, तो उसके पास उसके बाप की जन्म तारीख है का पूछो, नहीं है। तो हमारी टांगे तोड़ने के बजाय सोचो, राजीनामा दे के बाहर आओ और हमारे साथ काम करो।
क्योंकि मिलिट्री में हमारे लोग हैं, उनके बाप की उनके पास जन्म तारीख नहीं है। पुलिस में हमारे लोग हैं, उनके पास हमारी उनके बाप की तारीख नहीं है। मेरी खुद के माँ के मैंने डिलीवरी देखी है। मेरे माँ को सात बच्चे हुए, मेडिकल एड के कारण चार मर गए, हम तीन जिंदा है, लेकिन किसी को हॉस्पिटल नहीं मालूम। हम घर में पैदा हुए, कहाँ से लाएंगे जन्म तारीख? ये भारत की भारत की खासियत है। अरे हरामजादे भारत को जानते नहीं और सत्ता पे बैठे हैं। ये गोलवलकर का काम कर रहे हैं। वो हरामखोर गोलवलकर कहता था कि ब्राह्मण, वो टिळक भी कहता था कि ब्राह्मण छोड़ के बाकी लोगों का इस देश में क्या काम है। ये आर्यभट्ट ब्राह्मणवादी इतनी जहरीली जमात दुनिया में नहीं है और उनके साथ अभी पूंजीवादी जोड़ गए हैं। वो हमारा लक्ष्य पूंजीवाद के तरफ न जाए, देश कौन लूटता है इसके तरफ न जाए, इसलिए ऐसे गुलामी में ढकेलने के एक एक तरीका निकाल रहे हैं। तो मैं आपको वादा करता हूं, यदि आप मेरे यूट्यूब पर सुनेंगे, मैं बार-बार कहता हूं कि हमें क्या कुछ माहिती इंफॉर्मेशन देनी है ना कुछ देनी है। जब हम करोड़ों के तादाद में होंगे, करोड़ों के तादाद में, तो इनके जेल कहाँ रहेंगे, इनकी पुलिस कहाँ रहेंगे, इनकी मिलिट्री कहाँ रहेंगी। और मिलिट्री में हमारे लोग हैं, पुलिस में हमारे लोग हैं। मैं तो कहता हूं कि बंबई का पुलिस कमिश्नर छोड़ के सभी हमारे पुलिस है, वो आरएसएस का है। जय भारत।